नमस्कार साथियों, मैं हूं मनोज कोठारी, पोना ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करेंगे राजस्थान की कला और संस्कृति के एक और महत्वपूर्ण प्रकरण राजस्थान की लोक देवियों की। सबसे पहले मैं बात करूंगा लोक देवियों के अंदर करणी माता। अब देखिए करणी माता, यहां लिख लेता हूं मैं करणी माता। सबसे पहला सवाल करणी माता पर, बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी और चारणों की कुलदेवी, अगर ये सवाल पूछा जाए तो करणी माता। जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी नागणेची माता और बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी करणी माता। तो मैं, मैं यहाँ लिख लेता हूं बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी और चारणों की कुलदेवी, और चारणों की कुलदेवी, चारणों की कुलदेवी। बीकानेर के राठौड़ों और चारणों की कुलदेवी है करणी माता। इनका उपनाम क्या? तो इनका उपनाम चूहों वाली देवी। अब चूहों वाली देवी क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनका मुख्य मंदिर बना हुआ है देशनोक बीकानेर में और उस मंदिर में असंख्य मात्रा में चूहे हैं, इसलिए करणी जी को चूहों वाली देवी के उपनाम से भी जाना जाता है। करणी जी का जन्म हुआ तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में सुवाप गांव जोधपुर में। सुवाप गांव जोधपुर में तेरह सौ सत्तासी में करणी जी का जन्म हुआ। पिता इनके मेहाजी चारण, पिता इनके मेहाजी चारण, माता इनकी देवल रानी, जन्म नाम इनका रिद्धि बाई, पति इनके देपाजी बिट्ठू। जन्म नाम इनका रिद्धि बाई, पति इनके देपाजी बिट्ठू। करणी जी की भी एक इष्ट देवी थी जिनका नाम है तेमड़ा राय देवी। ये इनके जीवन से संबंधित प्रारंभिक कुछ बातें मैंने यहाँ पर लिखी है कि करणी जी का जन्म कब हुआ, तो तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में सुवाप गांव जोधपुर के अंदर। पिता इनके मेहाजी चारण, माता इनकी देवल रानी, पति इनके देपाजी बिट्ठू, जन्म नाम इनका रिद्धि बाई और इनकी इष्ट देवी का नाम तेमड़ा राय देवी। अब देखिए करणी जी का मुख्य मंदिर बना हुआ है देशनोक बीकानेर के अंदर। यहाँ लिख लेता हूं इनका मंदिर देशनोक, देशनोक बीकानेर। यहाँ पर करणी जी का मुख्य मंदिर स्थित है।
इस मंदिर को भक्तजन मठ कहते हैं। मंदिर को भक्तजनों द्वारा मठ कहा जाता है। मंदिर में असंख्य मात्रा में चूहे हैं जिन्हें करणी जी का काबा कहा जाता है। अब यहाँ पर कई सारी गाइड बुकें भ्रमित कर देती है कि काबे का मतलब सफेद चूहा, ऐसी बात नहीं है। प्रामाणिक जब हम रेफरेंस पढ़ते हैं उसके अंदर सीधा लिखा हुआ कि सफेद, काला, मटमेला या भूरा किसी भी प्रकार का चूहा जो है वो करणी जी का काबा कहलाता है। चारण लोग इन चूहों को अपना पूर्वज मानते हैं। सफेद चूहे के दर्शन करणी जी के दर्शन माने जाते हैं। सफेद चूहे के दर्शन करणी जी के दर्शन माने जाते हैं। लोकमानस में सफेद चील को करणी जी का रूप मानकर पूजा जाता है। ये सवाल भी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि सफेद चील को किस लोक देवी का रूप मानकर पूछते हैं, तो करणी माता का रूप मानकर पूजा जाता है। देशनोक बीकानेर में प्रतिवर्ष चैत्र और आश्विन नवरात्राओं में करणी माता की आराधना में मेले का आयोजन होता है। यानी कि वर्ष में दो बार इनका मेला बढ़ता है, चैत्र और आश्विन नवरात्राओं में। नवरात्राएं हमेशा शुक्ल पक्ष में आती है, यानी कि चैत्र शुक्ला एकम से चैत्र शुक्ला नवमी तक और आश्विन शुक्ला एकम से आश्विन शुक्ला नवमी तक। राव बीका बीकानेर की स्थापना करणी माता के आशीर्वाद से करते हैं। राव बीका बीकानेर की स्थापना करणी माता के आशीर्वाद से करते हैं, जबकि राव जोधा मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव करणी माता के हाथों से रखवाते हैं। यहां पर मैंने करणी माता की डिटेल स्पष्ट की, दोबारा एक बार रिपीट कर रहा हूं। बीकानेर के राठौड़ों और चारणों की कुलदेवी अगर पूछा जाए करणी माता। इनका उपनाम क्या? चूहों वाली देवी। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके मंदिर में असंख्य मात्रा में चूहे हैं। जन्म इनका तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में जोधपुर के अंदर सुआप गांव में। पिता इनके मेहाजी चारण, माता इनकी देवल रानी। जन्म नाम इनका रिद्धिबाई, पति इनके देपाजी बिट्टू और इनकी भी इष्ट देवी जिनका नाम हमने पढ़ा तेमड़ा राय देवी। मुख्य मंदिर कहाँ स्थित है करणी जी का? <clears throat> Deshnok Bikaner के अंदर। भक्तजन इस मंदिर को मठ कहते हैं। मंदिर में असंख्य मात्रा में चूहे हैं जिन्हें करणी जी का काबा कहा जाता है। चारण लोग इन चूहों को अपना पूर्वज मानते हैं। सफेद चूहे के दर्शन करणी जी के दर्शन माने जाते हैं और लोकमानस में सफेद चील को करणी जी का रूप मानकर पूजा जाता है। प्रतिवर्ष चैत्र और आश्विन नवरात्राओं में देशनोक बीकानेर में करणी जी की आराधना में मेले का आयोजन होता है। राव बीका बीकानेर की स्थापना करणी माता के आशीर्वाद से करते हैं, जबकि राव जोधा मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव करणी माता के हाथों से रखवाते हैं। धन्यवाद साथियों, पुनः मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई लोक देवी के साथ। धन्यवाद।